हेलो फ्रेंड्स आप सभी का निर्माड एजुकेशनल इंडिया चनल में श्वागत है और आज हम लोग प्रिवियर यह कोश्चन का ही बहुत ही महत्पुन कोश्चन को कवर करेंगे इसके बारे में जानने का कोशिश करेंगे तो आप लोग प्लीज पूरा वीडियो देखें और इसका आनन्द उठा है और 2021 के लिए तो समाझ लिए यह कोश्चन बहुत ही इंपोर्टेंट है इसलिए आज हम लोग जो कवर करेंगे वो सब्जेक्ट का नाम है नॉलेज एंड करिकुलम कुर्स एट है जो बहुत ही इंपोर्टेंट है सभी स्टुडेंट के लिए जो बहुत इंपोर्टेंट है तो देखिए कोश्चन क्या है ग्यान निर्माड की पड़किरिया कबर नर करें देखिए हम बार बर बोलते हैं पूछे कोई भी कोश्चन लेकिन उसके बारे में थोड़ा प्रस्तावना देना जरूरी है मौस्टली अधिकांस लोगों को इपता लोगों का की जो संसार है किसने बनाया है इश्वरार ने बनाया है तो यहाँ जो भी चीज चीज़ है, चाहे कोई भी चीज़ है, उसको हम देखते हैं, तो उसके बारे में विचारुत पन होता है, चुकि हम इंसान है, चिंतन, मनन, तर्क, वितर्क, इस अब क्या है? हमारा स्वभाविक गूढ है, जो लेके हम जनम से पैदा होते हैं, इसलिए किसी भी बस्तु के बा निर्माड होता है देखिए ये सारे जब विचार आते हैं तो इन्हीं विचारों के help से क्या होता है ग्यान का निर्माड होता है ग्यान का निर्माड सत्य गुड के अत्यदिक प्रभाव से होता है देखिए हम सभी जानते हमारे अंदर क्या होता है सत्य गुड भी होता है और खोज क्या मतलब होता है जैसे हमारे रिशी मुनियों ने कठिन तपस्या वैराग के द्वारा कठिन से कठिन ग्यान को प्राप्त किये थे जैसे हम लोग बेद ग्रांत में पढ़ते हैं बेद मुनिया विश्वामिंत्र है ये लोग किया थे बहुत बड़े बड़े ग्यानी मनुस में जो ग्यान धर्म और वैराग की भावना विख्षित होती है वह बुद्धी में सत्य की परधानता के कारण होती है इनसान मतलब जो हीमन विंग्स है इनमें जो नौलेज नौलेज जो होता है किसके कारण होता है धर्म और वैराग की भावना विख्षित करती है ज जो मन में बैरा गिया जाए इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब कहा जाता है अरे उन्हें वास्तिक ग्यान पराप्त हो गया जैसे महादमा बुद्ध थे महादमा बुद्ध किया पहले गिरहस्त लाइप में थे गिरहस्त लाइप में ही थे साधी व्याकिये एक बेटा भी जानक क्या हुआ, उनको बैराग उत्पन हो गया, बैराग उत्पन हो गया, तो विक्या सत्य की खोज में भटक पड़े, बहुत कहां भटकते भटकते तो बोध गया में गया, तो उनकी चेतना क्या हो गया, जागरित हो गया, उनकी क्या हो गया, वास्तिक सत्य का ज्ञान हो ऐसे ही बाद महावीर के साथ भी है ठीक है ग्यान के द्वारा ही बेक्ती में चेतना का परकास उत्पन होता है यह ग्यान नहीं है क्या करता है जो हमरे चेतना को जागरित करता है हम भी इंसान है लेकिन क्या हमरे पास ग्यान नहीं है तो हम इंसान का अलाने लायकर नहीं दिखे दिखेंगे टोहे बात इंसान है। किसी के आ सबसे नतर सकती इसलियर समय कै Jason की युद्ट काहिए जाती यह वह था है डिखेर इसां के एड़ॏबल हो जनाता है इस परुए गोकर कर दिखेंग्न चाहे आप लोव इस बात को ले लीजिए, चाहे बोकसाइट को ले लीजिए, चाहे कुरमाइट किसी को भी तंबा, सबको ले लीजिए, सबको टेकनोलोजी ने भी हत्तर उपरदान किया, तो इसको, इसमें किसका सबसे बड़ा हाथ, इंसान का है, इसलिए कहा जाता है, सबस हम एक्वायर भी करते हैं तो जब तमो गुड की परधानता हो जाती है तब ग्यान का सरूत तामसिक हो जाता है देखें तमो गुड का मतलब होता है नो कि जो किसी का विनास करें नास करें मतलब आप बहुत ग्यानी है लेकि समाज के लिए अप धबाया किसी कुछ चैन साप जीने नहीं देते हैं तो क्या हो गया तमो गुड हो गया जैसे कंस कंस ग्यानी नहीं था क्या रावन ग्यानी नहीं था महापंडित था फिर भी क्या था दुनिया समाज सब के लिए क्या था कलंक था तो उसको क्या कहा जाएगा तामसिक गुड कहा जाएगा तो तामसिक ज क्या आतुम् 1 आदिलों के पास घ्ञान नहीं होता है, वह बहुत Blue ऐश्य खान के तमतियों घ्रु गोच्म ऐसेृ वादको अपने जहान में हमें बैठाना होगा जिसके कारण मनुश्मा घ्र का ध्र वाब। प्रकार वह करी धरुज मैसेट कि कि जब इंसान में तो मुगूर रहेगा, जिससे समाज का भलाई नहीं होगा, जब समाज का भलाई नहीं होगा, तो वो चीज क्या होगा, वो चीज समाज के लिए खत्र होगा, तो अधर्म उत्पन करेगा, अग्यानता उत्पन करेगा, तो उसी का अग्यानते मौधर्म का ज जानेंगे ज्यान एम सिक्षण अधिखम समागिरी का परियोग ज्यान निर्माण में महत पूर्भम का निभाता है। ज्यान निर्माण में महत पूर्भम का होती है। सामने आता है देखिए इस पॉस्चन में स्वब से इंपोर्टेंट कुछ मनो बाइग है जिनका बारे में जानेंगे ऐसे तो बहुत सारे साइकलोजिस्ट है सब दो ज्याने की बात करते हैं जैंक भूतі है जो G eternल के मुख्यादम साजा प्रहआूजर की हो अपने दिमाग में अच्छी तरह से बैठा लेजिएगा और ऐसी इंसान है जो बीट के बाद हर स्टुजेंट का सपना होगा सीटेट के एक्जाम देना इस बैठा लेजिएगा और यह जो मनोवेग्यानिक है इनका तो किसी बेहाल में आपको मन करे या ना करे पर नहीं पर ना है एक तो आपके प्याजे महराजी है प्याजी सी हर साल सीटेट में कितना कोश्चन पूछता है आप लोग प्रिवियर इयर जो भी कोश्चन है उसको उठाके देख लिजिएगा अब पहले तो इजी इजी पूछता था लेकि अभी जैन्मेरी का कोश्चन ठाइगा थोड़ करते हैं तो प्याजे है ब्रूणर लेव वाई गुसकी है देखे यहां पर प्याजे जो है इनको समझेंसधी स्वीटिजरलेंड के प्याजे कहां के है स्वीटिजरलेंड के और इनके जो सिधान्त है बहुत इंपोर्टेंट है इन्हों ने संग्यानात्मक सिधान्त दिया साथ-साथ कुछ नैतिक सिधान्त पर दिया जिसके तरज पी आगे कुहलवर्ग ने अपने नैतिक सिधान दिया कोहलवार का नहितिका सिधान ज्यादा फेमस है और देखे यह बुरुनर है बुरुनर ने अपने तीन सिधानतों को दिये ठीक है यह अमिरकन मनोबैग्यानिक है लेव वाइगोस की जो है यह रसियन है इनका ज्यादा से ज्यादा 35 प्लस यानि मुसके से 38 उम्र तक इनकी मतल कर दें कि प्याजे क्या है इगोसेंट्रिक के समार्ण मतलब कहते हैं कि इगोसेंट्रिक बच्चिण में होता है लेव यह बिकार है calls कुई का लिख नहिए लेकिन उसी चीज को लेव घो़यो की ं की है, language को value देते हैं, प्याजे है, समाज को value नहीं देते हैं, उनका कहना समाज को नहीं सिखाता है, बच्ची अपने आप वातावरन समाज में रखे, खुद ग्यान का क्रेट कर लेते हैं, लेकि वाई कि उसकी माराजी कहते हैं, कि नहीं, बच्चे अपने व्यस के साथ जो बैठते हैं, यानि MQO, यानि अपने से more knowledgeable person के साथ जब बच्चे रहते हैं, क्या वोई सिखते हैं, बहुत कुछ सिखते है उनका डबलब होता है, इसी अधार पर तो कहा जाता है कि ज्वेंट फैमिली में बच्चे जो होते हैं, उनका संग्यात नात्मक विकास, निकलियर फैमिली में रहने वाले बच्चों के अफ्यक्षा ज़्यादा होती है, ठीक है, तो यहां से देखिए, हम बारे-बारे प्याजे, देखे, इसमें है तो ग्यान निर्मार पर करिया बताना है, ठीक है, तो लेंगोजी पढ़ना, लेकिन इसमें देखिए, प्याजे में एक दम बैठा लिजे दिमाग में, चुकि कोहल बच्चे में बहुत लोग गड़बड हो जाता है, चुकि प्याजे जो है, फूर एस्टेजे दिया है, ठीक है, कितने एस्टेजे दिया है, फूर, वहीं कोहल बर्ग है, वो तिन दिया है, लेकिन तिन लेबल को क्या किया है, वो दो, दो, चार, दो, छे, यानि सिस एस्टेज में उसको बाट दिया है, तो और नय तिक तक बात करते हैं, अब प्याजे संग्यानात्मक रशनावादी मैने जाते हैं। देखिए, इनका कैसे ग्यान करिमाल होते हैं, इनका क्या सिधानत हैं, उसे हम समझेंगे। कुछ गारजेन कोते हैं, बहुत नलायक है, बदमास है, देखो ना, सब चीज तोड़ फोड़ करता है, नहीं, नलायक नहीं है। प्याजेन कहा है, वह क्या है, बेग्यानिक है, लिटर साइन्टिस्ट है, वह कुछ ना, कुछ उसे सीख रहा है, उसे सीखने देना चाहिए, फोड़ेगा, जोड़ेगा, ठीक है, बच्चे देखिए, कितना प्यारे क्या करते हैं, खिलोणा है, आप कोई भी गारे लाइशे लाइशे तोड़ देते हैं, कोई भी डॉलाया तोड़के फिर उसे जोड़ेंगे, तो काने का सेंस है, बच्चे क्या है, एक नान्ने मतलब प्राप्त करते हैं, उनका काना है कि हमारा जो आसपास का जो वाता वडन है, जो सरांडिंग्स है, उसमें जो भी चीज़े उपलब्द है, उससे बच्चा क्या करेगा, अंतक्रिया करके अनुभा प्राप्त करते हैं, और उसकी परिचारिया, उसका मतलब discussion किसके साथ करते है अपने peer group में जाते हैं, उहां पर करते हैं, तो उन्हें क्या होता है, ज्यान पराप्त होता है, learning पराप्त होती है, प्याजे ने संग्यानात्मक सिधान दिया, प्याजे ने क्या दिया, cognitive principle दिया, संग्यानात्मक विकास का अर्थ है, अब समझेंगे कि cognitive development theory क्या है, तो जिसमें वा बुद्धी करते हुए, समय चिंतन करता है, प्याजे ने चिंतन के बहुत दिया, उनका कहना है कि संग्यानात्मक विकास आकिर है क्या, बेक्ति की उस प्रोसेस से है, बेक्ति की उस क्रिया परति क्रिया से है, जिसमें वा अपने बुद्धी का परियू क्या कर होता है.. चिंतन करने में करता है.. और उसी दो रहन वह सिखता है .. संध नातम के विकास कि विपन आवस्टावम अभ Herrn.. फूर आवस्टावम विकासaton कि विवन आवस्टाहं में थीए.. जिसम्त students कि विए के विपस के संग्या नातम करती है.. देखे, फूर एश्टी दिये हैं, तो क्या होता है, हर अवस्ता में बेक्ती अलग-अलग किरियाय करता है, संग्यनात्मक संराचना एक बेक्ती के ग्यान का दूसरा नाम है, देखे, संग्यनात्मक संराचना, देखे, संग्यनात्मक संराचना का नाम, मतलब कोगनेटिब जो structure इसका नाम प्याजी ने special नाम दिया है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं schema बोलते हैं सीटेट में देखिए कोशन पूचा हुआ है कि जो mental structure होता है तो उसे क्या कहा जाएगा प्याजी ने क्या कहा है schema कहे है schema का अर्थ होता है mental structure ठीक है कुछ words है प्याजी का कि मानिए कि मानिए आप सीधान तो first year में पढ़ लिया है फूरेश्टेज है लेकि फिर भी इतना घुमादार पूचता है कोशन सीटेट में कि आप लोग फज जाएगा तो फूरेश्टेज है पहला sensory mode है sensory stage है ठीक है second है concrete pre of rational ठीक है और third है concrete of rational और fourth है formal of rational तो काने के मतलब एस्टेज तो किसी को याद वाजाएगा लेकिन कुछ words है जो बहुत confusion करता है लेकिन आज एकदम मैं 100% guarantee देती हूँ आज के बाद जिने confusion होगा कभी confusion नहीं रहेगा जब seated में बैठेंगे question बनाने easily बन जाएगा देखें इसे कुछ चीज़े उनका हम रोज समझने का कोशिश करते है तो first देखें आपनों समझ लेजिए schema तो प्याजे कुछ सार schema क्या है schema क्या है mental structure है mental structure का मतलब है कि हम जब किसी चीज़ को याद करते है तो उसका schema यानि उसका परतिक मन में बैठ जाता है यसे मानिए यदि आप डोग को देखे है तो डोग का नाम लेते ही डोग क्या हो है एक दम दिमाग में बैठ जाएगा कि डोग के दो क्या चार पैर होते है उसके पूँच होते है उसका मतलब दो आँखे होती है एक पूँच होता है इप मन में बैठ जाएगा और चाहा कि अपनी सिष्टर हुआ ब्रादर हुआ या अपनी फादर के परेमे सोच नहीं तो बैठ जाएगा लेकिं कोई ऐसी भी चीज होती है, जो हम नहीं देख रहे हूँ, फिर भी उसका प्रतिमा बन जाती है, जैसे मैनी हो की भूत है क्या कभी कोई भूत को देखना नहीं देखना फिर भी अंफेरी घोर अंफेरी रात मैं आप किसी समसान घाट से गुजर रहे हैं। करते हैं तो तो आप एसवर जीस बना को याद करें तो ऐसे आंग बंत करके जब याद करते हैं क्या होता है आप अल्ला को नहीं देखें thing करके श्रीश ऑंज लक्रहों का दुटा करें थैंगर ने को इस विस्ट करते हैं इस मत लिज़ है तो इस मत बन जाता है इन शीमिलेशन, देखें, इंग्लिस वड़ें आपर रट लीजेगा, हिंदी बहुत गुमाधार पूछता है, सीटेट में तो खास कर से, जो सीटेट होता है, ऐसा ऐसा हिंदी पूछेगा, हिंदी मेडियम आले गोल गोल गुम जाते हैं, तो हिंदी मेडियम के वाले लो के पड़ हो जाता है, बहुत है, चीजों में गलत बच्चे बना कर जाते हैं, अब सीटेट में बताई, गयारा बारा लाख इंडिया के बच्चे, मतलब होल इंडिया में इतने बच्चे एक्जाम देते हैं, जिसमें मानिये कि सेकिंड पेपर में एसस्टी वाले दू ही और सीर कोशन, जो वेब साइट है, उस पे जो कोशन आंसर आता है, उसी को देखिए, एकदम पास कर जाएगा, टाइम नहीं है तब, टाइम है तो पुरा थ्रोली पढ़ना चाहिए, तो देखिए, इसमें समझेंगे, एसीमिलेशन, तो यहाँ पे देखिए, एसीमिलेशन का अट tow मतलब होता है, तो उसी को हम आत्म साथ कर लेंगे, उसी को हम एसीमिलेशन करते हैं, मानि हम देख रहा हैं, जैसे कोई लड़की है, पंदरह साल की, ठीक है, देख रहे हैं, मेरी मप में रोटी पका रही है, अब ऑभी नेश्डे क्या करेगी, रोटी पकाने लगे यानि उसने अपने ज्ञान में क्या किया कोई चेंज़ नहीं किया रोटी देख रही है पकाना रोटी बनाने लगी तो क्या हो गया यह एस शीमिलेशन हो गया यानि पूर ज्ञान में कोई बदलाब नहीं होना पहले की जो चीज देखे है उसको उसी तरह उसको मतलब धारन क कर लेना ऐसी मिलेशन है जैसे हुआ कि भाई मम्मी को देखी हो दाल चाओ सब्जी कल खा रहे थी और आई गुडिया वह भी दाल चाओ सब्जी खाने लगे तो क्या हो गया है यानि कोई ग्यान में चेंजिग नहीं है जो ग्यान वह प्राप्त की पुर्व में उसी ग्यान को को आतम साथ कर लिए तो इसको देखी एसी मिलेशन हा वह हम एसाएसा सीटेट में कोशन आता है कि मान यह कि कोई कोई लड़की है ऩी कग्या हुआ ममी को देखी दाल चाओल खाते हुए, वो भी आके दाल चाओल खाने लगी, प्याजे को उसारी क्या है? बड़ा कोशन थोड़ा आता है सीटेन में, तो क्या होगा? assimilation होता है, यान ग्यान में कोई बदलाव नहीं हो रहा है, जब कोई बदलाव नहीं होगा? तो देखे एकलम याध रखेगा एक सिमिलेशन होगा एक देखे आता है Ecommodation देखे एंगलिज वर्ट याध करना ज़री होता है Ecommodation का देखे क्या होता है इसमें होता है पूर घ्यान में बदलाव कर लेना मनbackुमर जैसे देखे ईसी को कहने लगेगा आरे बिल्ली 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 तो क्या हो जाएगा? यस справू जाएगा? लेकिन जब कोई वहाँ वेक्ति कोगा कहा नहीं नहीं यह क्या है कुटा कुटा वहांग, कि इस पर आपने स्कीमा में बधलाव कर लिया, जब अपने स्कीमा में वेक्ति बधलाव कर लेता है, तो क्या हुगा? एकुमेडेशन हो गया, यहाँ पर एक और दूसरा एक्जामपल देंगे, इतना संदर एकदम दिमागों बढ़ जागा, मानिए वो लड़की रोटी पकाना देखी, रोटी पकाने लगी, लेकि उसे एक दिन मन हुआ, क्यों नहीं से दूसरा चीज बनाया जा, बस उस पराठ बना दी तो क्या कि रोटी से पराठा में चेंज हो गया, इस तीमा में क्या हुआ, बदला हुआ, इसको क्या कहेंगे, एकुमेडेशन कहेंगे, हो गया, आप देखिए, यह दो चीजे बहुत पुष्टा हैं सी टिट में, एसीमिलेशन, एकुमेडेशन, लेकि कभी कभार एकुमेडेशन पुष्ट दिया, तीसे भी दिखिए, आपनों समय लिजे, एकुमेडेशन का मलतब होता है, आपने रोटी बनाना सीखा, रोटी से पराठा बनाना सीखा, और दोनों में, जब आप ताल मल बैठा लेंगे, कि आटा एक ही है, उसी आटा से रोटी भी पक सक सकता है, उसी आटा से पराठा भी बन सकता है, उसी आटा से पूरी भी बन सकता है, तो यह क्या है, यह ताल मल है, जब आप ताल मल बैठा लेंगे, तो जब हमारे दिमाग में जो असंतुलन पैदा हो रहा है, अरे रोटी भी उसी से पका, उसी से पराठा भी पका, यह जो उसमें जब बैलेंस उत्पन हो जाता है जब हम अपने स्कीमा में बैलेंस कर लेते हैं तो इसे क्या कहते हैं एक्यूलिब्रेशन कहते हैं बस complete प्याजे अंतता प्याजे की थियोरी के मद नजर रखते हुए यह आँ देखिए पढ़ेंगे आगे यह कहाँ जा सकता है कि बैग्यानिक शिक्षक बैग्यानिक शिक्षक जब हो चोकाने वाले परियूग परदस्री करते देखिए अब प्याजे कहाँ क्या है प्याजे के ग्यान निर्मार के परकिरिया के conclusion किया जा रहा है और इसमें बोला जा रहा है कि according to करता है चोकाने वाले काम करता है आज हम लोग हावा में उड़ रहा है आज हमारे घर में फ्रीज है यह शी है सब है कैसे है साइंस के वज़ा से है तो साइंस क्या करता है हमें साइंस चोकाने वाले काम करता है तो देखिए अब साइंस के टीचर भी क्या कि अंदर से उसका confidence मर गया है अंदर से लूज हो गया है और उसको आप किसी social study वाले teacher के पास बहेद दीजिए उसमें ज्यान भर देगा उसे इतना motivate करेगा जैसे महास्वरी करते हैं विबेक विंद्रा करते हैं आप लोग कितना भी टेंशन में रहे हैं उन लोग का मतलब motivation आ ओम सांती की ब्रहम कुमारी तो इतना motivate मिलता है कि यह तो इंसान जिंद्गी है मनुसे जिंद्गी तो struggle भारा है किसी का life नहीं है कि मतलब हर किसी का life नहीं कि जो सूने का चमसले के पाएदा हो तो इसमें बहुत समस्याय आती है तो इसमें क्या होता है कभी कभी हम अपने में इतना ठक जाते हैं अंदर से टूट जाते हैं कि उस समय हमें motivation की बहुत आ सकता होती है तो अगर ऐसा कोई हो जाता है अंदर से टूट जाता है उसको अपले जाए तो क्या होगा उसको तरो तजा कर देगा कहें तुम कर सकते हो कर सकते हो nothing is impossible everything is possible बस हमारा willpower क्या होना च जाए ऐसा कौन बोलता है सोसल एस्टाइडरी के टीचर बोलते हैं आप देखें सामने रखते हैं बालको के अब देखें आगे समझे उसको अब आगे कहां भूगोल के बूगोल के जो टीचर है जब विधारतियों के सामने जाएंगे नई देशों की खोज की उतसाहित करत करते हैं और इस पर कविधातियों को जागर कर देते हैं अब देखें एक स्टुडेंट है तो उसको देखें साइंस के टीचर जा रहा है तो पुरा आश्चर चुकित करने माला चीज को एक्स्प्रिमेंट बता रहा है और वहीं सोसल स्टाइडिक मानी इतिहास के टीचर ग हूंने लगा उन्बालेंस उतपन हो गया तो उसी पीरियन में देखें जो बचछे होते हैं उन सारी ग्यान को क्या करते हैं बैलेंस कर लेते हैं एक बच्चा कर भी श्कूल लाता है ज adesso को एकी सब पढ़ा जाते हैं नहीं 7-8 घंटी होता है तो शारी सब्सप्रिक होता है फिर उसके अलावा हिंदी हुआ, संस्क्रीट हुआ, उर्दू हुआ, यह सारे सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, तो सुचिए बच्चे के दिमाग में संतुलन पैदा होगा की नहीं, अवेश्य होगा, तो जब यह अनबलेंस पैदा होता है, तो बच्चे में क्या होता है, ए अन्टरजिष्टी उत्पन करते हैं, अब बच्चे के दिमाग में जब कौतुअल उत्पन होता है, तो बच्चे क्या करते हैं, एक नएhellaenzie सब्जेट को क्या बीलेंस बना लेते हैं, और जब बैलेंस बना लेंगे, वह Commerce प्या हो जाएगा, उन्टरजिष्टी उत्पन हो जोड़ देते हैं, परीफब बुख्वाता पी इनका ज्यादा जोड़ है, ठीक है, हेरीडिटी को महतों देते हैं, अब डावतावरन को भी देते हैं, और संग्यान का इनका कहाना है कि जैसे-जैसे बच्चे का उमर बढ़ता है, जब बच्चा दू साल तक रहता है तो अपने सेंसे का उज़ करता है किसी भी ज्यान को जानने में जब दू से साथ सल का होता है पिरी ओपरियासनल में तो उसे में क्या होता है दू से साथ बच्चा क्या होगा चोटा बच्चा हो रहेगा इसकुल जाने लगेगा तो वो क्य परतिको से सिंबॉल का उच्वास करने लगेगा और इसके पास से जब साई से गयारख बर्ष में बच्चे जाएंगे तो मतलब मूर्थ रूप से चीम्तन करेंगे किसी चीज़ को छुके देखेंगे तब विश्वास करेंगे और अमुर्थ रूप से बच्चे जो 11 प्लस होते हैं फॉर्मल ओप्रेशन एस्टेम जाते हैं अमुर्थ रूप से इसमें तर्क, वितर्क, रिजनिंग, डिवेट, हाइपोतेसिस आजी भानाओ का मतला आदी थिंकिंग उत्पन होते हैं बच्चे में तो यह था प्याजे का, अब आगे हम लोग वाइगोस्की का समझेंगे यह भी देखें, बहुत इंपोर्टेंट है, एकनम ध्यान पूर्यक सुनिएगा इस सीटेट में भी बहुत कामाने वाला है बिएट के साथ इस सीटेट में भी आपका बलला हो जाएगा अब देखें इसको समझेंगे, वाइगोस्की कहा क्या है, रसीयन है और यह ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाए इसी दुनिया में 35 प्लस या 38 में ही चले गए लेकिन जितना दिन तक रहे, पूरा इनका प्याजे का पूरा मने सीधान्त को कट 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 करते गए देखें, लेकिन दूनों अपने जगापस आई है वाइगोस्की के सीधान्त को समाजिक सांस्क्रितिक सीधान्त कहा जाता है देखें, वाइगोस्की में तीन चीज़े होने साथ दिमाग में याद रखेगा S, C, L, S का मतलब सोसल पे जोड़ दिया है C का मतलब कल्चर पे जोड़ दिया है कल्चर की बाते करते है L पे लेंग्वेश तीन चीज़े इनके सीधान पे बहुत इंपोर्टेंट है यादिक पोस्टर में आ गया सीटर में भी कि समाजिक सांस्क्रितिक लेंग्वेश कि किसने सबसे ज़्यादा भैलू दिया है तो हमारे वाइगोस्की जीने दिया है वाइगोस्की की सीधान को समाजिक सांस्क्रितिक सीधान भी का जाता है ये भी संग्यानवादी है ये भी रचनवादी है प्याजे की तरब वाई गोस के भाले ही 35 प्लस कम उम्रों तक ही जीवित रहे मागर उतना ही दिन में प्याजे का नाकदम करा दे तो बता ही चुके हैं उनके हर एक सिधान्त को नाकारा और अपना परमाण भी दिये देखिए कि वो नहीं बोल दिये कि भाई ऐसे दिये हैं उन्होंने सत्यता के साथ अपने सिधान्त को परमानित भी किया आप देखिए वाई गोस की है इन में दो बाते बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है एक तो देखिए जीडीपी जीडीपी देखिए अधिकान से बच्चे को समझ में नहीं आता है जीडीपी क्या है इसके फॉल्डिंग क्या है एक बच्ची है गुडिया के जैसे मानिए कि दो पैर है दो हाथ है दो पैर तो जोड़ती दो हाथ उसको जोड़ने नहीं आ रहा है तो क्या कि कुछ मेहनत की ना आधा तो मेहनत खुद की आधा बाकी रह गया तो उसको कौन समझाए गया उससे जो नॉलेज़बल होगा य अधा जर्चा जहां जनतलब यहां उसको चेतर है छ आटकी है उस एरिया को हम लोगे मतलब जहा है जहां अटका है ऊहांसे समझा कि उसको आगे कर दिया तो सभी होगे दो नहीं कर शोड़ voter है संस्के बाचब कोई उसको पोगड़ लिया cycle चलना गया temporary help कर लिया तो क्या हो गया GDP छेत्र हो गया जो help किया SKU folding किया SKU folding कि बात सबसे पहले किसी ने की थी इसका इस सब्द का देने का स्ट्रे बुरुनर को जाता है ठीक है लेकिन इसका एक सिप्रिमेंट इसका प्रयोग किसी ने किया इस बात को जहन महा में सब एठाले जाएगा तो देखें यहाँ GDP है GDP को समझेंगे इसका फुल फ्रम क्या होता है June Proximal Development क्या होगा June Proximal Development यहाँ पर देखें हम लोग समझेंगे यहाँ पर समझेंगे जो यहाँ मतलब कोई बच्ची है तो बच्ची है तो मानिए कि यहाँ पर गुलाकार बनाया है तो इसमें जहाँ तक फूल है माना भर गया है तो क्या है बच्ची क्या किया है बच्ची इतना दूर को मानिए कि इतना दूर खुद-खुद कोई काम किया ठीक है और इतना दुर बाकी जो छेत्र है तो बाकी छेत्र में कोई व्यक्ति more knowledgeable उसको help किया है तो जो help करेगा उसको क्या कहा जाएगा इसको folding कहा जाएगा जो खाली छेत्र है यानि जो इसके बीच और इसके बीच का जो line का अंतर है मैंने उसके जो खुद मेहनत की है जिस लक्षे तक उसको जाना है तो उसके बीच के जो अंतर है तो उसको क्या कहेंगे GDP कहेंगे अब इससे हम लो समझ गया आगे हम लो समझने का कोशिस करेंगे देखे या वाइगोस की कह हो गया देखे वाइगोस की मापनों बस दिमाग में डालीजिए कि वाइगोस की समाजिक संस्कृति के बात करते हैं और इन्होंने जेडी पी सिधान दिया उसको लिख दीजिएगा फिर एसको फर्लिंग का प्रयोग किया जो बुरुनर का सिधान ताब देखे ग्या निर्मार परकि इनके सिधान्त को क्या का जाता है इनका थिरी मॉडल है देखे साइकलोजिक जो नाम होता है नाम बहुत टफ होता है इंगलिस वाइग दिमाग में बैठा लेजे तो इनका थिरी थिवरी है इनका थिरी थोरी क्या है इंट्रेक्टिब देखे बहुत आसान में लिखे हैं ब्रुनर का ठीक है interactive, iconic, symbolic क्या है interactive, iconic, symbolic interactive, iconic, symbolic interactive का मतलब होता है छोटा बच्चा याने लग भग 3 साल तक उई समय का बच्चा क्या होता है गुढ़िया में ही क्या जीवाद समोलता है देखते हैं छोटी बच्ची गुढ़िया सुलाती है अरे मेरे गुडिया को गुडिया सो रही हला मत करो ऐसे बोलती है ना चाहिए मामी से बोलती है मा मेरे गुडिया को कुछ किला दो ना भूक लगिए तो क्या जीवाद है जीवाद का मतलब होता है निर्जीव चीज में जीवाद दिखना चाहिए चोटे बच्चे है बच्च तो एक्छन बेस्ट को क्या करता है इसमें उति इक्टीब रहते हैं अब देक्षे कंगे बहुते आईक्टीब रहते हैं अब देखिए आईगौनिक कहा जाता है 7 तक बच्चे क्या होते हैं इसमें बच्चे इसकोल जाने लगते हैं अग्यों पीजियां प्रेमरी में पड़े इसमेज द्वारा समझते हैं बच्चों को परने क्या जाएगा सब चाहे वेजटेबल का नाम हो, चाहे फूरूट का नाम हो, चाहे अनिमल्स का नाम हो, सब का नाम उसका इमेज दिखाएंगे, बच्चे इसली समझ जाते हैं, चुकि इससे क्या होती है, ग्याने इंद्रिया जो हम लोग को पता है, इमेज द्वारा क्या होती है, उसमें ए कर travelled करने बोस्क्ति करने लगते हैं तो पाथ किया बने हुइग वह है कुछ पूरी बोल रहा है और भ बुझा पूरी बोल होते हैं अबुटा होता है यह हット भी पर भी क्या करेंगे तो उल्टा पुल्टा कुछ ना कुछ अपने दिवायां में रिसर्च करके भुच पूरी कुछ हिंदी मला आपके बात करने लगते हैं वहीं बड़े हो जाते हैं तो क्या हो गया है रिड फॉरा रिशर्च यानि बच्च प्रिया करते हैं लेंग्व़ बीस्ट हो जाते हैं हर चीज में तो प्रूनर को सिधान इन रिचेश स्भाए rag furniture इन्हाद एक बेंपोर्टर एक चरूम स्ब्हसत बड़ीजास रिचय ऐस्वच शबचर ध्रीया से समनते इन्हें वहने एस्पाइरल करिकुलम दिया क्या दिया एस्पाइरल करिकुलम का बात करते हैं देखिए एस्पाइरल करिकुलम का मतलब क्या हुआ है गुथा हुआ एक दूसर से गुथा हुआ मतलब गुथा हुआ का मतलब होता है माला गुथा हुआ है एक भी मोती तोड़ दीजिएगा एक जगा से सारा माला गिर जाएगा एक कौपी पी आता है गुथा हुआ आप सोजिया का आधा निकाल देता आधा बेकार नहीं हो जाएगा तो इसको एक स्पाइरल होता है हमने ए अगर हिस्ट्री पढ़ रहा है तो अगर सिक्स क्लास में मानिए कि एट चेप्टर है एक बात कह रहा है एट अध्याय है तो अगर उसके हम फर्स्ट फाइब छोड़ दें एकदव में लास्ट एट चेप्टर में चले जाए तो क्या होगा बच्चों को दिकत होगा नहीं समझाएगा है चुकि एक दूसरे से related करके integrated रहते हैं और उससे सारे subject रहते हैं मतलब सारे chapters रहते हैं तो इसलिए क्या कहा जाता है बच्चों को सुरू से पढ़ा जाता है उसमें लिखा भी जाता है कि अगले अध्या chapter में पढ़ा होगा आखिर ऐसा क्यूं लिखा जाता है क्यूंकि ऐसा लिखा रहता है कि भाई पीछे आप यह पढ़ लिए हैं तो आगे वाला जो चेप्टर है उसको पढ़ने में आपको परिशानी नहीं होगी ऐसा एक एकदम नौर्मल एक्जामपल देते हैं मानिए बच्च करके का ऐसे मल्टिप्लाइ करके तुम्हा टेबल एजली याद आएगा लेकिन जब देखी वो बच्च या डिवाइड डिवीजन करता है या मल्टिप्लाइ करता है क्या उसमें धीर धीर जोडता रहेगा नहीं अगर उसे 20 तो कम से कम टेबल याद है तो मानिए कि 12 पूरव ग्यान के अधार पे ही नहीं ग्यान का निर्वाड हो रहा है इसको क्या कहते है इस पाइरल करिकुलम कहते हैं देखिए इनका सबसे इंपोर्टन देखिए फिर आ गया एसके फॉल्डिंग जिसका हम लोग बात कर चुके हैं देखिए इसमें थोड़ा सा है शर पर अधम इसका स्रे दिया जाता है इस वर्ड को कहाने का इसके फॉल्डिंग बुरुनर को लेकिन आगे इसका परियू किसे ने किया वाइगोस की ने किया इसका एक से प्रिमेंट किसे ने किया वाइगोस की ने किया तो इसे हम लोग समझ गया आप देखिए आगे समझेंगे अधा अधा बुरुनर सीखने में स्वायता पर बल देते हैं तो बुरुनर किस पर बल देते हैं स्वायता से स्वायता स्वायता का मतब होता है ना बच्ची को स्वातन रूप से छूड़ दीजिए कि बच्चा क्या अब खुद से सीखेगा तुरुटिया करेगा हम सब जानते हैं तुरुटिया क्या है हमारे लर्निंग का ही एक पार्ट है को अनिवेशन की किरिया दूरा सीखने के लिए परसाहित किया जाएगा वो सीखने के लिए अधिक प्रयास करेगा इनका कहना है कि बच्चे जब खोजबीन करेंगे, जब बच्चे में स्रिजन आत्मक्ता के विकास होगा, तो बच्चे को क्या करना चाहिए, उनको परसाहित करना चाहिए, नहीं हैंस करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, जिसे बच्चे क्या होंगे और सिखेंगे, इसको रटवाना नहीं चाहिए, ए नहीं कि आए, किताब से बोल-बोल के नोट से लिखवा लिए, अरे, कुछ समझाए नहीं, किताब लेकर आए, आप पूरा बच्चों को छपवा दिए, तो बता ही कैसा टीचर, बुक लेकर आ रहा है, आप पूरा छपवा दे रहा है, तो खुद खोजबीन करेंगे, आप टीचर को पूरा उसको समझा देना चाहिए, तो बच्ची खोजबीन करेंगे, उनका दिमाग का क्या होगा, डबलब होगा, संयान नात्मक बिकास उनका बढ़ेगा, अप फिर अगर बच्ची गलती कर रहा है, तो उसका मेन में जो टॉप उसके बाद book anything होगा, ठीक है, अब देखिए, इसको आगे हमनों समझेंगे, तो वा सिखने के लिए अधिक परियास करेंगे, बच्चा क्या करेंगा, अधिक परियास करेंगा, अब टीचर आए, पूरा छपवा दिये, तो बच्चा परियास करेंगा, नहीं करेंगा, बु बिद्दार्थी अपने परियास से ही, बिना किसी पूर्व निर्धार्थी, उनको कुछ मतलब निर्धारें नहीं किया जाए, कि आरे हमें इसको लिखवा रहे हैं, लिख लो, बल्कि वो अपने दिमाग लगा के भी सीखेंगे, बुरुनर सिक्चा का महतपुल उद्दे स यह मानते हैं कि बिद्दार्थी, बुरुनर सिक्चा का महतपुल उद्दे से क्या मानते हैं, कि बिद्दार्थी यह सीख लेखी, सीखना कैसे होता है, सीखने में क्या मुल्य निहींत है, जिस ज्ञान की उसे आप सकता है, वह अपने ही परियास से पराप्त करें, इनका कह किर दूख़े पहतती कि यह नहीं इस प्रॉइस कि इस प्रूइब तो इस पता चलंगा आखिव हैं तो इसमें हम क्या लिखें, यानि क्या लिखने क्या हो सकता है, क्या नहीं लिखने क्या हो सकता है, वो अपने ही परियास से प्राप्त करें, ऐसे क्या करेगा, वो खुद अपना ही कोशिस करेगा, और उसे परियास करेगा, तो इस प्रकार हम लोग आज का टॉपिक कवर किये आज का question क्या था ग्यान निर्माड की प्रकिरिया क्या है और ग्यान निर्माड की प्रकिरिया में हमारी मनोवय ग्यानिकों का क्या योगदान है और इन मनोवय ग्यानिकों की योगदान में हम लोगों ने तिन बेक्तितों को पढ़ा एक है फ्याजे दूसरा है वाई गोस की एक है भुना ठीक है और इनका आई होप आप लोग को समझ माया होगा और इसलिए अब मैं अपने बाने को विराम देती हूँ जय हिंद जय भारत एदी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें चुकि अगर आप सब्सक्राइब किये रहिएगा तो आगे वाला जो वीडियो में डालूंगी वह आप लोग तक पहुंच जाएगी आज जो भी बीट सेकेंडियर में पढ़ें उनके लिए तो यह बहुत ही राम बान साबित है तो इस पर का मैं अपने बाने को विराम देती हूँ जय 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 वारत ज़ होगा है जय को वीडियर में इस का भी उनके अग वारत प्द às जनके वारत